जय इंद्रा, जय भोलेनाथ दोस्तों। तीन बज के बत्तीस मिनट, आज का वीडियो बहुत खास होने वाला है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होने वाला। तीन बत्तीस पर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, एग्जैक्टली आप टाइम चेक कर सकते हो, तीन बत्तीस, तेरह मार्च दो हज़ार चौबीस। राहु की डेट ने क्या किया आपने देखा, राहु की डेट ने पूरा सरप्राइज किया। एज पर डाउ जोन्स हमको आज ढाई सौ तीन सौ पॉइंट ऊपर जाना चाहिए था, उसकी जगह तीन सौ पॉइंट नीचे लेके गया। अब आपको मैं थोड़ा सा याद दिलाता हूँ पीछे जाके, लास्ट मंथ जब सीपीआई का डाटा आया था तब अमेरिका छः सात सौ पॉइंट गिरा था और हम पॉजिटिव बंद हुए अगले दिन। उस दिन आपको मेरी कमेंट्री याद होगी, उस दिन कोई भी भूल नहीं सकता, पूरे विश्व में मैं अकेला शख्स था, सुबह बोला पूरा ग्रीन बंद होगा, याद होगा आपको। इस वीक के पहले मैंने एक चीज़ बोली थी कि फ्राइडे को सारी पोजीशन काट देना, मंडे से एक स्टार्ट में गिरावट स्टार्ट हो जाएगी, पुट लेने का टाइम है। बट मेरा एक चूक क्या हो गई मुझसे इस मंडे को, जब वो पाँच सौ छब्बीस का हाई बना दिया था वो मैंने देखा नहीं था, एक पॉइंट से हाई तोड़ दिया। वो हाई तोड़ के अगर गिरता है तो उसके बाद वो गिरावट, लेकिन अब ये गिरावट कल फर्स्ट हाफ के बाद थम जाएगी, दो बजे के बाद, या तो कल गैप अप होगा या कल दो बजे के बाद आप चाहो तो जितना चाहो उतना धन लगा के माल ले लेना। अभी आज का वीडियो बड़ा ध्यान से सुनिएगा, तीन बत्तीस पे ऐसा कोई भी शख्स बोल नहीं सकता जो मैं बोलने वाला हूँ। तीन सौ अड़तीस पॉइंट, बाईस हजार का आंकड़ा को तोड़ के जानबूझ के बंद किया, क्या साइकोलॉजिकल बाईस हजार, ठीक है, पॉसिबल है इक्कीस आठ सौ कल पॉसिबल है। इसने ट्वेंटी ई एम ए के ऊपर बंद किया, आप देखिए अब ट्वेंटी ई एम ए आज चेंज हो गया तो मुझे नहीं मालूम है। फोर्टी सिक्स आपको याद होगा मैंने बोला था फोर्टी सिक्स नाइन फिफ्टी के नीचे बंद नहीं करना चाहिए। तो BANKNIFTY कहीं से भी कमजोर नहीं, कहीं से भी। निफ्टी ने क्या किया, दोनों सपोर्ट को एक ही दिन में तोड़ दिया। हमारे दो सपोर्ट थे, एक बाईस हज़ार एक सौ अस्सी और बाईस हज़ार चालीस। जब दोनों के नीचे एक ही दिन में क्लोज करता है तो इसका मतलब इसकी भी मंदी कल खत्म। इसी महीने में मैंने आज क्या कराया, मेरी ऑप्शन राइटिंग ग्रुप में मैंने, आप विश्वास नहीं करोगे, मैंने बाईस छः सौ का पुट बिकवाया आज अट्ठाईस मार्च वाला, और उसके अगेंस्ट में बाईस हज़ार का, सॉरी इक्कीस आठ सौ का पुट ले लो।
चार लॉट मैंने बाईस छः सौ के पुट बिकवाए आज छः सौ तीन रुपये में, और चार लॉट मैंने इक्कीस आठ सौ के पुट दिलवाए एज ए सपोर्ट सेफ्टी किया कि अगर कोई नेकेड कभी नहीं करना चाहिए पुट को शॉर्ट या कॉल को शॉर्ट, तो नेक नहीं करने के चक्कर में 144 में मैं आपको इज्जत से बता रहा हूँ बाईस छः सौ का पुट मैंने शॉर्ट करवाया आज। चाहिए तो मैं उसका स्क्रीनशॉट भी आप लोग को भेज दूंगा, अ, अगले वीडियो में दिखा दूंगा। बाईस छः सौ का पुट मेरी ऑप्शन राइटिंग ग्रुप में मैंने 602 पे बिकवाया है। कितना पे? और बाईस इक्कीस आठ सौ का पुट इसके अगेंस्ट, ये चार चार लॉट करने बोला सबको, ठीक है। इक्कीस, ये ऑप्शन राइटिंग में हम लोग क्या करते हैं, एक पुट अगर बेच है तो उसके अगेंस्ट में एक पुट लेते हैं एज ए हेज। इक्कीस आठ सौ का पुट, ये भी अट्ठाईस मार्च का ही है, ये भी अट्ठाईस मार्च का है। ये 145 में या इतने में कुछ दिला है। और मैं एक उसमें ये लिखा हूँ कि ये, ये जो छः सौ रुपये में पुट बेचा ये जीरो होगा, ये मेरी गारंटी है, ऐसा मैंने अपने फॉलोअर्स लोग को लिखा है। ये जीरो होगा 602 वाला। ये हमने सेफ्टी के लिए है क्योंकि देखिए कोई वर्ल्ड वार हो जाए और मार्केट सीधा इक्कीस हज़ार ही खोल दे कल, तो, तो कभी भी नेकेड राइटिंग नहीं। हाँ, लेकिन मेरी, मेरा कन्विक्शन है कि ये जीरो होगा तो भी मैंने एक सौ पैंतालीस रुपये बिगाड़े, बिगाड़े नहीं, ये सेफ्टी है। कभी भी डेढ़ होशियार मत बनना ज़िंदगी में। आपको दिखा भी देता हूँ अभी क्या रेट चल रही है मुझे मालूम नहीं है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। बाईस हज़ार का पुट, सॉरी बाईस छः सौ का पुट मैंने बेच बिकवाया छः सौ एक में। अभी भी पाँच सौ पचानवे का सेलर है, लास्ट रेट फाइव एटी एट में हुआ है, छः सौ दो में बिकवाया। और इक्कीस आठ सौ का पुट मैंने खरीदवाया है ताकि ऐसा नहीं हो कि हम लोग नेकेड रह जाए, ठीक है। और मेरे पास बाईस सात सौ की नेकेड कॉल भी इनको दिलाई हुई है, ये मैं आज को यूट्यूब में बोल रहा हूँ। उसका पुट हमने काट लिया था, उसका कॉल जो शॉर्ट किया था वो काट लिया, लेकिन एक नेकेड कॉल सेफ्टी वाली खड़ी है हमारे पास। चलो इक्कीस, इक्कीस कितना आठ सौ बताया ना, चलिए ये, ये भी वन फोर्टी वन चल रहा है, ये वन फोर्टी सेवन या फोर्टी फाइव पे दिला है। आप चाहो तो इसको नोट डाउन कर लो और मैं आपको दिखाऊंगा कि ये बाईस छः सौ का पुट ज़ीरो नहीं तो सौ रुपये के नीचे आ जाएगा। ये मैं आपको दिखाऊंगा इसी सीरीज़ में, वरना यूट्यूब में नहीं आऊँगा, ये लिख के देता हूँ। भले कल और मार्केट गिर जाए तो भी मैं बोल रहा हूँ कि ये बाईस छः सौ का पुट एक बार आपको मैं सौ रुपये के नीचे दिखाऊंगा, जो अभी छः सौ रुपये चल रहा है, एक बार।
अब वो किसी भी दिन दिख सकता है, अगले मंडे को, ट्यूसडे को, थर्सडे को, कुछ भी, ठीक है। सौ रुपये तक दिखाऊंगा उसको। अब ऐसा मत बोलना सर एक सौ तेईस ही आया, ऐसा मत बोल देना। सौ का मतलब था प्लस माइनस ट्वेंटी पॉइंट्स। चलिए ये तो हो गया इसकी बात। अब आ जाते हैं आज की मार्क, देखते क्या हुआ। और एक और स्टॉक मैंने लास्ट में एक्चुअली लिखने का टाइम नहीं बचा था, तीन अट्ठाईस पर दिमाग में आया, तो दो तीन जनों को फ़ोन करके बोला कि भैया तेरे पास जितना भी पैसा है सारा का सारा इसमें लगा दे, जितना भी पैसा है, जितना भी। कौन सा स्टॉक बोला आपको भी बता देता हूँ, क्या नाम था, लाल पैथ लैब, कहाँ गया, यहाँ लगाया ही नहीं है क्या, चलिए यहाँ दिखा देता हूँ। ये रहा, ये दो हज़ार बारह रुपया चल रहा है, दो हज़ार दस का लो है, अरे यार, दो हज़ार दस का लो है, दो हज़ार बारह रुपया चल रहा है। लास्ट, लास्ट रेट दो हज़ार पंद्रह का हुआ है। मैं आपको चैलेंज से बोल रहा हूँ, ये कल एक अलग ही दौड़ में चलेगा, चाहे मार्केट गिरो चाहे बढ़ो। मैंने उनको क्या बोला कि दो हज़ार वाले कॉल ले लो इसी मंथ के, या इक्कीस सौ के ले लो, या फ्यूचर ले लो। लेकिन ज़्यादा लिखने का टाइम नहीं था क्योंकि बहुत सारे ग्रुप में लिखना पड़ता था। ऑलरेडी कल मैंने लिख दिया था सबको, कल सबको इक्कीस सौ पे दिलाया था ये डिलीवरी वाले को, ठीक है, कि दो महीना कोई रख सकता है तो इसका रेट चौबीस सौ आएगा, दो महीना कोई रख सकता है। और आप लोग को जिसको जिसको लिखाया था प्लीज़ अपना स्टॉप लॉस को उन्नीस सौ फोर्टी नाइन कर लीजिएगा, प्लीज़ स्टॉप लॉस को उन्नीस सौ फोर्टी नाइन कर लीजिएगा, ये एट एनी कॉस्ट कल भागेगा। तो सुबह अगर ये नीचे मिलता है दस बीस पॉइंट भी तो खरीद लेना इसको, लाल पैथ लैब। इसका भी रीज़न समझाऊंगा, लेकिन पहले सीधा हम चार्ट पे जाते हैं। अब आ जाते हैं वो सारी बातें करते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। हम लोग देखते हैं पिछली बारह तारीख को जब सीपीआई आया तो अमेरिका में क्या हुआ और हमारे हिंदुस्तान में क्या हुआ। अब इस बार बारह तारीख को कल सीपीआई आया था वहाँ पे, तो वहाँ तेज़ी हुई, हमारे यहाँ आज मंदी हुई। उसके बाद क्या होता है वो भी वैसा ही होने वाला कल से। चलिए देखते हैं। पिछले मंथ में बारह तारीख को आई थी सीपीआई, आपको याद होगा फरवरी को, है ना। तब अमेरिकन मार्केट का क्या हाल हुआ था ये सबको याद है।
एक तो ये सब बंद कर देते हैं यार, चलो इतने ऐप खुले हुए हैं ना, क्या करें, स्टडी करने के लिए सारे ऐप खोलने पड़ते हैं। ये था बारह फरवरी, है ना, ये रहा बारह को वहाँ पे आया था, तेरह को हमने पॉजिटिव बंद किया था, जबकि लो काफ़ी नया बनाया था पाँच सौ तियालीस का, फाइव फोर्टी थ्री। नहीं, तेरह को वहाँ पे आई थी शायद सीपीआई, चौदह को हमने पाँच सौ तीस का लो बनाया और इसके ऊपर क्लोज किया। सॉरी, तेरह को लास्ट टाइम I थी, तेरह को हमारी क्लोजिंग थी फाइव सेवन फोर्टी थ्री और अगले दिन हमने पाँच सौ तीस का लो बनाया, लेकिन सारे हाइस के ऊपर बंद कर दिया। क्लोजिंग करते वक्त आठ सौ चालीस पे किया। ये सबको याद होगा, सबको याद है कि नहीं? चौदह फरवरी हमारा वैलेंटाइन डे, क्योंकि तेरह को आया था पिछली बार सीपीआई, और उसके बाद हमने कंटिन्यूस राइज दिया था पिछली बार, ठीक है। अब अमेरिका का डाउ जोन्स निकाल लेते हैं, तेरह तारीख को वहाँ पे क्या हुआ था पिछली बार। डाउ, ये क्या खुल गया, ये तो ईटीएफ खुल गया कोई। अरे यार, एक तो ये डाउ खुलने में बहुत बकवास कर देता है। डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज, ये वाला, तो ये मैं चार्ट लगा लेता हूँ जब तक। तो ये उल्टा करने का चक्कर क्या है, अब मार्केट में कल गिरावट नहीं आएगी ये नहीं बोल रहा हूँ, कल आएगी, लेकिन कल ये मंदी खत्म हो जाएगी, इसकी गारंटी है मेरी।
गारंटी वर्ड यूज कर दिया आज, सोचिए। ये था तेरह तारीख को। देखिए अमेरिकन मार्केट में तेरह तारीख को क्या भूचाल आया था। Thirty eight six ninety nine का हाई था और लास्ट में थर्टी एट जीरो फोर्टी तक चला गया। सात सौ पॉइंट गिरावट से बंद हुआ था अमेरिकन मार्केट तेरह तारीख को। लेकिन चौदह को इसको भी बढ़ना पड़ा जब हम लोग बढ़े, ठीक है। तो क्या आज ये भी गिरेगा क्या? ये नहीं गिरेगा। यही चाल होगी क्या कि उसके बाद ये बढ़ने लग गया जैसे हम बढ़ रहे थे ना, हमने तो इसके बाद वाले दिन भी नहीं गिरा। तो कल क्या हुआ, ये बढ़ा और आज हम गिरे, ठीक है। ये निफ्टी का चार्ट है। निफ्टी अपने एक अहम सपोर्ट इक्कीस आठ सौ साठ के बिल्कुल करीब है, ये वाला लो, ठीक है। ये बहुत यहाँ पे मल्टीपल सपोर्ट है इसको इस जगह इक्कीस आठ सौ के आसपास। इसके नीचे इम्पॉसिबल लगता है मुझे जाना और स्पेशली क्लोज करना आज। लेकिन क्या हुआ, इसने टेन ट्वेंटी दोनों को ब्रीच करके दोनों के नीचे क्लोज कर दिया। ये अपने आप में एक चमत्कार हुआ। मगर फिफ्टी ई एम आई इंटैक्ट है, इक्कीस आठ सौ चालीस पे फिफ्टी ई एम आई। तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं कल का लो जो होगा वो इक्कीस आठ सौ उनचालीस के आसपास का होगा और वहाँ से एक बाउंस बैक मारेगा। आज का लो नौ सौ पाँच का बना दिया। तो ये जो फिफ्टी ई एम ए का फिगर है ये वाला, ये कल एक सपोर्ट का काम कर जाएगा फिफ्टी ई एम ए। आज इसने दोनों ई एम ए को तोड़ दिया एक ही दिन में, ठीक है। दोनों ई एम ए एक ही दिन में तोड़ दिया। कौन सी कौन सी? टेन ट्वेंटी। मगर आप यहाँ देखिए स्ट्रक्चर में कोई फर्क नहीं आया, स्ट्रक्चर पूरा का पूरा बुलिश है। इसको क्या बोलते हैं, एक हर तेजी में एक, जब भी बुल रन चल रहा होता है तो गिरावट हमेशा फास्ट आती है, एक या दो दिन की आती है, याद रखिएगा बुल रन का ये। और बुल रन में कब मालूम चलता है कि बुल रन चल रहा है? इस गिरावट के बावजूद स्ट्रक्चर में कोई फर्क नहीं आया। टेन की वैल्यू, टेन की वैल्यू बाईस दो सौ साठ है, ठीक है। ट्वेंटी की वैल्यू बाईस एक सौ सेवेंटी सेवन है, फिफ्टी की वैल्यू तो मैं लिख ही चुका हूँ यहाँ पे, और हंड्रेड की वैल्यू इक्कीस दो सौ सिक्सटी नाइन है। तो कहीं ये टेन की वैल्यू है, ये ट्वेंटी की, और ये फिफ्टी की, ये हंड्रेड की, कोई भी स्ट्रक्चर में चेंज नहीं है। बस इन दोनों के नीचे एक ही दिन में क्लोज किया है। ये जरूर बियर्स की विक्ट्री होती है जब हम ट्वेंटी ई एम ए के नीचे पहली बार क्लोज करते हैं।
लेकिन एक ही साथ जब, जब दोनों को तोड़ता है तो ज़्यादातर वो गिरावट तेज़ी के लिए आती है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दिखा देता हूँ, आप इस कैंडल को देखिए, ये वाली कैंडल, इसने एक ही दिन में दोनों ईएमए के नीचे क्लोज किया, 10 और 20, और अगले दिन से देखिए तेजी स्टार्ट। अगले दिन एक नया लो बना के तेजी स्टार्ट। यहाँ दिख रहा है आपको, ये देखिए, ये, ये सबसे बड़ी कैंडल थी, ये एक ही दिन में 10 और 20 दोनों को ब्रीच की। इसको हम अच्छे से देखना तो हम इन्वेस्टिंग में देख लेते हैं। हाँ? ये तारीख थी 23 जनवरी। चलिए इसको देखते हैं हम लोग पहले क्या होता है जब ऐसा करते हैं बुल रन में। निफ्टी का चार्ट यहाँ पे लगाते हैं, थोड़ा इजीली दिखेगा आपको। और यहाँ पे मैं दो ईएमए लगा देता हूँ, 10 और 20, ठीक है। आज बहुत लोग बोलेंगे सर क्या आप घंटा आप जानते हो क्या ऐसा, तो ये गिरावट में कौन तेरा पिताजी बता देगा भाई, या मेरा पिताजी बता देगा ऐसा गिरावट? क्या कोई, कोई मोदी जी का गवर्नमेंट खिसक गई थी क्या इतना गिरावट? ये जब ऑपरेटर का ऐसा मन होता है तो करता है। मैंने तो क्या चैलेंज किया कि बाईस छः सौ की पुट मैंने आज शॉर्ट करवाया है 28 तारीख वाली, और मैं गारंटी के साथ बोल रहा हूँ कि वो 100 के आसपास आएगी जो 600 का भाव है। अरे 150 भी आई तो मेरी विक्ट्री है ना यार। ये देखिए यहाँ पे मैं 10 कर दिया और इसका कलर मैं ब्लू में डीप कर दिया, ठीक है, और इसका 20 कर दिया, इसका कलर रेड में डीप कर दिया, इनपुट में 20 करना पड़ेगा, ठीक है। अब दो एवरेज है यहाँ पे 10 और 20। आप देखिए ये, ये देखिए, ये जो एक कैंडल थी, दिस कैंडल, ये कैंडल ने एक ही दिन में दोनों को तोड़ा, एक ही दिन में। यहाँ गिरावट आ रही थी और उसके बाद उछाला है, इसने एक ही दिन में दोनों को ब्रीच किया, दोनों को 10 और 20, ब्लू और रेड दोनों के नीचे एक ही दिन में क्लोज कर दिया। लेकिन अगले दिन से देखिए एक नया लो जरूर बना, लेकिन वहां से जो तैयारी हुई कहाँ बनाया, इस हाई को भी तोड़ा और नया हाई यहाँ बनाया। आज क्या हुआ, कल तक हम एक बार भी 10 के भी नीचे क्लोज नहीं हुए थे, कल तक, कल तक हम गिरावट में थे 3 दिन, लेकिन एक बार भी इस ब्लू लाइन के नीचे क्लोज नहीं हुए। और आज एक ही दिन में हाई तो यहाँ बनाया, लेकिन पूरा का पूरा ब्लू लाइन को तोड़ के नीचे क्लोज किया। तो कल का डोजी कुछ काम नहीं आया क्योंकि डोजी के लो के नीचे क्लोज।
अब नियम से यह फॉलो अप बनेगा, फॉलो अप क्या बनेगा, कल एक नया लो बनेगा 830 वगैरह का, ठीक है, क्योंकि आज 900 कितने का, इससे हम आइडिया लगा लेते हैं कि कितने का लो बन सकता है कल। अब देखिए उस दिन क्लोज लो बना था इक्कीस एक सौ बानवे, twenty one one ninety two, तेईस जनवरी की बात है ये, ठीक है। उसके अगले दिन इसने नया लो जरूर बनाया, कितने का बनाया, इक्कीस एक सौ सैंतीस, और ये बॉटम है, ये आज तक नहीं कटा, इक्कीस एक सौ सैंतीस। तो आज का लो कितना है, इन दोनों में डिफरेंस कितना है, लगभग साठ पॉइंट का, ठीक है, लगभग साठ पॉइंट का। तो आज का लो नौ सौ पाँच है, हम इसमें से सिक्सटी पॉइंट्स घटा दें, आज का लो इक्कीस नौ सौ पाँच है, लगभग सिक्सटी पॉइंट घटा दें तो इक्कीस आठ सौ पैंतीस हमारा कल का लो बनना चाहिए, और यहाँ से मार्केट पूरा ग्रीन हो जाना चाहिए। इसको आप नोट डाउन कर लीजिए, कल चेक करिएगा, ठीक है। अगर बनता है और या गैप अप से स्टार्ट हो सकता है, ठीक है, वो हम भी चर्चा करेंगे। लेकिन ये हम और इक्कीस आठ सौ पैंतीस क्यों इंपॉर्टेंट है देखिए, क्योंकि ट्वेंटी ई एम ए हमारा कहाँ पे है, सॉरी फिफ्टी ई एम ए हमारा कहाँ पे है, इक्कीस एट थर्टी नाइन। कल इसके आसपास का लो बनेगा, मैंने बोला ही था, वो हमने प्रूफ भी कर लिया कि यही बनेगा कल। इस जगह आपको ताकत लगा देना है, ठीक है। अगर मिले, नहीं मिले तो कल गैप अप से भी खुश रहना, ठीक है। मगर मैं इक्कीस आठ सौ के नीचे क्लोज नहीं आएगी, इसकी मैं गारंटी बोल सकता हूँ, वरना जो आपका जूता मेरा सर होगा, सही बोल रहा हूँ, ठीक है, क्लोजिंग नहीं आएगी। अब आ जाइए हम लोग देखते हैं कि इंडिया विक्स में क्या फर्क पड़ा आज। BANKNIFTY में तो कुछ हुआ ही नहीं भाई, घबराना मत, BANKNIFTY करूंगा अभी चर्चा, लेकिन तीन बत्तीस में इतने साहस से कौन बता रहा है आपको, देखिएगा, है ना। ऐसे मार्केट में सब बोलेंगे मार्केट तो गियो, ठाकुर तो गियो, क्या गियो, घंटा गियो। चौदह तियालीस पे साला विक्स है, तीन सौ पॉइंट NIFTY गिरती है और पाँच परसेंट खाली ये गिरता है, ये पंद्रह को पार नहीं कर पा रहा, ये सोलह को पार नहीं कर पा रहा, ये क्या है विक्स का हालत। This is a comfort VIX, comfortable zone, ठीक है, number one point. Number two point, अब पीसीआर हम लोग देख लेते हैं क्या है। हालांकि कल एक्सपायरी है वीकली, लेकिन फिर भी पीसीआर देखना जरूरी है।
क्या मारा है भाई, 0.66। अब आप मुझे बताइए ना क्यों गिरेगा रे भाई निफ्टी, क्यों गिरेगा मेरे को बताइए ना। कल वो 840 वाले बात मेरी सही होगी, 840 के आसपास का लो बना के जय धनाधन ऊपर। कल मिला लीजिएगा भाई साहब इस बात को। हाँ, कोई वर्ल्ड वार हो जाए तो अलग बात है, फिर ये पीसीआर भी काम नहीं करेगा। अभी 0.66 है, कल एक्सपायरी ज़रूर है, लेकिन फिर भी मैं 50-60 पॉइंट की गिरावट देख सकता हूँ, इवन 100 पॉइंट के, लेकिन कल का दिन पॉजिटिव क्लोजिंग होगी, ये damn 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 sure है, ठीक है। अब इसको और देख लेते हैं हम लोग, इसमें क्या हलचल है। लेकिन पहले हम BANKNIFTY का भी पीसीआर देख लेते हैं, उसके बाद इसका हम लोग ऑप्स्ट्रा में देखेंगे कि नेक्स्ट वीक में क्या हलचल है, क्योंकि कल एक्सपायरी है तो ये पीसीआर इतना इंपॉर्टेंट कल के लिए रह नहीं जाता है। BANKNIFTY का रहेगा, BANKNIFTY का कल नया पीसीआर आ जाएगा सुबह। क्या यार, तो ये स्लोनेस के कारण मैं बड़ा था। देखिए मैंने सारा जो वेबिनार वगैरह सबका आप लोग को ऑफर बंद कर दिया है, सो प्लीज़ बहुत सारे व्हाट्सएप आ रहे हैं, मत करिए, नो चांसेस प्लीज़। मैंने माइंड सेटअप कर लिया है, नो मोर this things. आप सोचोगे यार सर आपका धंधा पानी नहीं करोगे, अरे नहीं करेंगे चलेंगे, सेवा तो कर ही रहा हूँ आप लोग की, दे रहा हूँ ना यूट्यूब पे वीडियो। 64 पे पीसीआर दिख रहा है, देखें वही दिखेगा। इसका पॉइंट 74 ही खड़ा है। चलिए अब इसका कल, अब हम लोग ऑप्स्ट्रा का वेबसाइट में देखते हैं कि नेक्स्ट वीक में किसकी क्या कहानी है, क्योंकि BANKNIFTY का तो कल नेक्स्ट वीक का पीसीआर आ जाएगा, मतलब मनी कंट्रोल वाला इंक्लूडिंग नेक्स्ट वीक आ जाएगा, क्योंकि BANKNIFTY आजकल बुधवार को एक्सपायरी होने लग गई। और इस बार, इस बार मंथली एक्सपायरी भी अलग अलग है, 27 और 28। 27 को BANKNIFTY की है। लॉगिन कर रहे भाई लॉगिन। चलिए तब तक हम लोग BANKNIFTY का देख लेते हैं ये चार्ट, तब तक क्या खुलने नहीं देगा।
क्या रे साला, ओ ये अपडेट आई हुई है, मुझे लैपटॉप बंद करके इसको अपडेट करना पड़ा। विंडोज़ का ये अपडेट क्या झंझट बहुत लंबा है साले, हर दो दिन में अपडेट नया आता है, स्लो कर देता है पीसी को, सॉरी लैपटॉप को। गुडनेस, थोड़ा जल्दी हो जा भगवान, ऐसे ही बहुत परेशान हूँ आज। आज मैंने सुबह ही मेरे ग्रुप में एक चीज़ लिखा था कि आज उतार चढ़ाव बहुत ज़्यादा रहेगा, प्लीज़ 48,000 के 28 मार्च का कॉल 360-70 में खरीद के चुपचाप बैठ जाओ, 180-90 का स्टॉप लॉस डाल देना, या स्टॉप लॉस नहीं भी डालो तो अच्छा है क्योंकि 49,000 जाएगा। चलिए पहले हम BANKNIFTY का चार्ट देख लेते हैं। तो यहाँ 20 ई एम ए सेव हो गया, ये बहुत बड़ी जीत है इसकी। ये देखिए 20 ई एम ए की वैल्यू कितनी है, 46,967, 46। कल मुझे लगता है जितनी पी एस यू बैंक आज पिटाई हुई है ना, कल सब में दौड़ आएगी। S B I, Canara bank, P N B, कल इनमें सब में तेजी आएगी। ये 20 ई एम ए की वैल्यू है, इसको इसने आज क्लोजिंग बेसिस सेव कर लिया क्योंकि आज की क्लोजिंग आ गई 981, इसीलिए आज ये स्ट्रॉन्ग था। ठीक है, क्लोजिंग ये आई है 20 ई एम ए, इसने 20 ई एम ए सेव किया है, तो कल इसकी दौड़ बहुत तेज वाली हो सकती है, बहुत ज़बरदस्त तेज वाली, ध्यान रखिएगा। इसमें गिरावट आना बहुत मुश्किल है कल की डेट में। इसका एक और कारण ये वाला है, चलिए दिखा देता हूँ। ये एक ट्रेंड लाइन से ब्रेकआउट आया था, ये ब्रेकआउट रीटेस्ट हुआ, अब ये भागेगा ऊपर। ठीक है, तो जब तक 46,950 के नीचे क्लोज नहीं करे तब तक BANKNIFTY में कोई डरना नहीं। आज भी 950 को सेव किया इसने, 981 का हाई, अ, क्लोजिंग किया। ये फिगर मैंने सुबह भी बोला था। ठीक है, आ जाइए, खुल गया क्या ये डिफाइन एज गूगल।
ओपन इंटरेस्ट इसमें देख लेते हैं हम लोग BANKNIFTY में क्या हुआ। निफ्टी में आज का पीसीआर ये तो वीकली वाला तो पॉइंट फाइव आ गया। <laughs> कल फाड़ देगा रे भाई। अगला वीक का भी पॉइंट सेवन वन है। इसका मतलब कल निफ्टी जो मैंने बोला ज़्यादा से ज़्यादा एट थर्टी के आसपास का लो बनाएगा और कल की कैंडल बढ़िया पॉजिटिव कैंडल होगी, बिग पॉजिटिव लो जरूर कल नया बन सकता है, इसको लिख लेना आप लोग। BANKNIFTY आज का पॉइंट सिक्सटी सेवन, नेक्स्ट वीक का पॉइंट सेवेंटी एट। इस पे खाली कल ये ध्यान रखना फोर्टी सिक्स नाइन फिफ्टी के नीचे क्लोज नहीं आनी चाहिए, अगर आती है तो फिर इसको बाय बाय कर देना। आज की क्लोजिंग यहीं पे है फोर्टी सिक्स नाइन एटी वन, लेकिन कल ये लीडर रहना चाहिए रैली में। तो ओवरऑल मैंने सब बता दिया यहाँ पे, तो ये आपको एग्जाम्पल के साथ समझा दिया। जब टेन ट्वेंटी एक साथ तोड़ता है तो फिर से तेजी आती है। देखिए यहाँ पे एक और एग्जाम्पल, दोनों के नीचे यहाँ पे भी क्लोज हुआ। देखिए एक जगह एक ही दिन में टेन और ट्वेंटी के नीचे क्लोज हुआ, अगले दिन एक नया लो बना के फिर तेजी। देखिए फिर यहाँ पे तो आपने देखा ही था टेन और ट्वेंटी का नीचे क्लोज हुआ और अगले दिन नया लो बना के तेजी नया आई। ठीक है, तो अब आज भी क्या हुआ, दोनों के नीचे क्लोज हुआ, कल यहाँ कुछ लो बना के कल की क्लोजिंग आएगी यहाँ पे बाईस एक सौ पचास के आसपास। देख लीजिएगा आप मेरी बात। तो ये तो प्रमाण के साथ बता रहा हूँ, ये सब स्टडी होती है जो बता रहा हूँ। जब भी टेन ट्वेंटी एक साथ और कहीं पे हुआ क्या दिखते हैं पहले, या तो बहुत बड़ी गिरावट आने वाली है तब तो अलग बात है, एक साथ दोनों के नीचे बंद करे तो अगले दिन, अब यहाँ देखिए ये यहाँ लाइन में गैप ही नहीं था तो इसको हम कंसीडर नहीं करेंगे। जब दोनों लाइन में गैप नहीं था तब कंसीडर नहीं करेंगे, यहाँ पे भी गैप नहीं था कंसीडर नहीं करेंगे। जब भी गैप था तब देखिए क्या हुआ, यहाँ गैप था, यहाँ नया लो बनाया, यहाँ नई तेजी स्टार्ट। जब भी इन दोनों में गैप था ना, हाँ, नया लो बना, नई तेजी स्टार्ट। और यहाँ ट्वेंटी ऊपर चल रहा था, सॉरी टेन ऊपर चलना चाहिए, ये भी तो गड़बड़ है। टेन ऊपर चलता तब क्या होता देखिए, तो एक ही दिन में टेन और ट्वेंटी दोनों को तोड़ के क्लोज होना चाहिए।
टेन ऊपर होना चाहिए तब, यहाँ टेन नीचे चल रहा था ऑलरेडी, तो कोई मतलब ही नहीं है। टेन ऊपर चल रहा था, ट्वेंटी नीचे चल रहा था, और तब कोई दिन दो दोनों को एक साथ काटने के बाद क्या हुआ, आगे तक दिखा रहा हूँ। यहाँ ट्वेंटी ऊपर चल रहा है, टेन नीचे, तो कोई मतलब नहीं। इस पीरियड में कुछ हुआ ऐसा? नहीं हुआ। इस पीरियड में नहीं हुआ, नहीं हुआ। यहाँ ऑलरेडी टेन के नीचे क्लोज था, ओपनिंग किया था, ये मतलब नहीं है। एक साथ टेन और ट्वेंटी दोनों तोड़े, तो यहाँ टेन नीचे आ गया ऑलरेडी, तो कोई मतलब नहीं है। तो यही एग्जाम्पल्स है अभी रिसेंट में, पास्ट में और होंगे तो देख लेते हैं। एक आप लोगों को टेक्निक भी बताया हूँ। चलिए, ऐसा हो भी सकता है, मैं ये नहीं बोलूँ कि कोई गारंटीड है ये, ठीक है। एक जस्ट ऑब्जर्वेशन था, मैंने बोला कभी कभार ऐसा नहीं हो कि हमेशा ही होगा ये, ठीक है। तो ओवरऑल कल का दिन हम इक्कीस आठ सौ तीस के लिए प्रिपेयर रहे। अगर आता है तो दबा के बाइंग करना है। BANKNIFTY में खाली इतना ही ध्यान रखना है कि फोर्टी सिक्स नाइन फिफ्टी के नीचे क्लोज नहीं आनी चाहिए, बस दैट्स इट. जय जिनेंद्र, जय भोलेनाथ, जय हिंद, लव यू ऑल। क्लासेस के लिए बारह हज़ार और छः हज़ार वाले में सिर्फ अलाउड रहेगा क्लासेस के लिए, और कोई सर्विसेज नहीं, ठीक है। छः हज़ार में आपको अलाउड रहेगा, क्योंकि सिखाना मेरा हक है। आप लोग सीखोगे, ट्रेडर बनो या मत बनो, लेकिन नॉलेज रखो, ये बेनिफिट होगा, ठीक है। इसके अलावा कोई ऑफर नहीं, कोई होली दिवाली कुछ नहीं, वो बारह हज़ार पच्चीस हज़ार सब बंद।